नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज के अंक में हम जानेंगे जीवन में सफलता का कारक। ज्योतिषी शास्त्र कहता है कि व्यक्ति की हथेली में सफलता का कारक सबसे बड़ा सबसे बड़ा सफलता के कारक सूर्य होता है। सूर्य होता कहाँ है? आपके इस अनामिका उंगली के नीचे ये सूर्य का स्थान है। कोई भी जातक जीवन में कितना सफल होगा, कितनी उन्नति करेगा, कितना प्रगति करेगा, ये सारी चीज़ें उसकी सूर्य पर्वत एवं सूर्य रेखाएँ दिखलाएगी। आप किसी भी जातक की हथेली देख लें, यदि वो जातक आपको ऐसा प्रतीत होता है कि जीवन में काफ़ी उन्नति किया है, काफ़ी प्रगति किया है, तो उसके हथेली में एक अच्छा सूर्य पर्वत एवं एक अच्छी सूर्य रेखा अवश्य मिलेगी। एकदम तय है, शत प्रतिशत तय है। यदि आपके हथेली में एक सूर्य रेखा नहीं है और सूर्य पर्वत उन्नत अवस्था में नहीं है, मैं ये दावा करता हूँ कि ऐसे जातक लाख परिश्रम कर लें, जीवन में आगे नहीं बढ़ सकेंगे। कितना भी अधिक कठिन परिश्रम कर लें, आपको वो सफलता नहीं मिलेगी जिसके आप हकदार हैं। यदि आप कठिन परिश्रम करते हैं सौ रुपये प्राप्ति की और सूर्य पर्वत सूर्य रेखा हथेली में मौजूद नहीं है, तो आपको मुश्किल से तीस या चालीस रुपये ही प्राप्ति होंगे। सिक्सटी परसेंट प्राप्ति नहीं होगा। शत प्रतिशत प्राप्ति अच्छी सफलता के लिए सूर्य महत्वपूर्ण है। तो आइए हम इसके सूर्य पर्वत को देखने का प्रयास करते हैं। ये देख लीजिए, मैंने इस पर सूर्य पर्वत को जूम कर लिया। इनके हथेली में देखिए सूर्य रेखा की स्थिति सामान्य है, अर्थात अच्छी मानी जाती है। यहाँ से यहाँ तक है, लेकिन ये रेखा थोड़ी पतली और कमजोर अवस्था में ये भी है, अर्थात सूर्य रेखा लंबी है। इस पोर्शन में वीक है एवं कमजोर है, ये तो कमजोर एवं वीक है, तो इसके मिले जुले फल पर प्राप्त होंगे। सूर्य पर इस प्रकार का ट्रायंगल बनना अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण होता है। सूर्य पर इस प्रकार से रेखा बनना ये भी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण होता है। ऐसे जातक जीवन में काफी उन्नति प्रगति करते हैं, काफी सफल होते हुए देखे गए हैं। लेकिन सबसे पहले एक बात जान लें आप, यदि सूर्य पर्वत शुभ अवस्था में है तो आपके सूर्य पर जो भी शुभ एवं अशुभ चिन्ह प्राप्त होता है उसके शत प्रतिशत आपको शुभ फल प्राप्त होते हैं। लेकिन यदि सूर्य पर्वत कमजोर है, रेखाएं अच्छी अवस्था में है, तो फल की तो प्राप्ति होगी, लेकिन यहाँ शत प्रतिशत नहीं होगी। आइए मैं कुछ चीजें यहाँ स्पष्ट कर देता हूँ। सूर्य रेखा यदि हथेली में लंबी हो और स्पष्ट हो, क्लियर हो, तो ऐसे जातक जीवन में उच्च सफलता प्राप्त करते हैं और अति शीघ्र करते हैं, अर्थात उम्र कम उम्र में ही ये उच्च सफलता को प्राप्त कर लेते हैं। लेकिन जब सूर्य रेखा छोटी होती है तो सफलता तो अर्जित होती है, लेकिन ये सफलता इन्हें देरी से प्राप्त होती है। एक चीज है। अब है कि सूर्य रेखा पर त्रिभुज, इस प्रकार से सूर्य रेखा पर ट्रायंगल बनना अपने आप में एक महत्वपूर्ण होता है।
किस मामले में? शास्त्र कहता है कि ऐसे जातक कला के क्षेत्र में, कला अर्थात नाट्य कला, संगीत कला, चित्रकला, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कला कहने का अर्थ होता है किसी भी कला, एक कला में ऐसे जातक आप एक महत्वपूर्ण स्थिति रखते हैं, पारंगत विद्या रखते हैं किसी कला में, किसी कार्य को करने की कला ऐसे जातक में बहुत अच्छी होती है। ऐसे ट्रायंगल वाले जातक जीवन में सफल भी होते हैं और किसी विशेष कला, किसी कोई भी एक क्षेत्र हो सकता है इनके पास में, जिसमें इनके पास में ऐसा कहते हैं ना कि उस क्षेत्र में वो आदमी मास्टर है, तो कोई ना कोई विद्या यदि ऐसे जातक के पास होती है जिसमें ये मास्टर होते हैं। यदि आपको पता नहीं है तो आपको ये ढूंढने का प्रयास कीजिए कि आपके अंदर में वो कौन से ऐसे गुण हैं जो आपको एक उच्च स्तरीय सफलता, ये कोई लोकल सफलता की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, ये चिन्ह बताती है कि आपको उच्च स्तर की सफलता मिलेगी, जिससे आपको दूर दूर तक लोग जानेंगे, उस कार्य के कारण आपका नाम बनेगा, बहुत दूर दूर तक लोग जानेंगे। तो आपको ये चीज़ें ढूंढने की आवश्यकता है कि आपके अंदर में ऐसे कौन से गुण हैं जो आपको को अधिक सफल बना सकती है। आपको पता है तो उस गुण पर आप आगे बढ़ें, आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। अब आइए इस प्रकार से ये बटना, ये देख लीजिए, ऐसे बटना, ऐसे बटना, ये विद्या रेखा होती है। तो ऐसे जातक विद्या और ज्ञान के धनी होते हैं। ऐसे जातक ज्ञान और विद्या बुद्धि के धनी होते हैं, विशेष इनके पास नॉलेज होता है। हो सकता है लोग इन लोगों को इस चीज़ों के पता नहीं हो कि ऐसे जातक के पास विशेष नॉलेज है, ज्ञान है, लेकिन ये महत्वपूर्ण स्थिति है। अब दूसरी रेखा ये इधर जाती है, इस प्रकार से बटना, ये भी अपने आप में बहुत शुभ कहलाता है। ये एक तरह से त्रिशूल का चिन्ह बन रहा है यहाँ, एक तरह से ये ट्रैंक, ये त्रिशूल का चिन्ह बन रहा है। तो ये काफ़ी शुभ परिणाम देने वाले होते हैं, मल्टी टैलेंटेड व्यक्ति भी होते हैं। ऐसे जातक एक स, एक साथ में एक समय में कई क्षेत्र के कार्य करने में सक्षम होते हैं, मल्टी टैलेंटेड होते हैं। इनका जो नाम होता है एक साथ में कई क्षेत्र में फैलता भी है। लेकिन अब देखिए ये रेखाएं यदि बिल्कुल क्लियर और स्पष्ट होती इसके पूर्ण फल मिलेंगे, लेकिन इन स्थिति में देखिए इनकी हथेली में रेखाएं कुछ स्थिति देखिए किस प्रकार से हो रही है, ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, ये देखिए कई इस प्रकार से। जब इस प्रकार की स्थिति होती है तो रेखाएं आपस में उलझती है और आपकी मानसिक शक्ति भी आपस में उलझती है। आपकी कई विद्याओं के कारण, एक साथ कई क्षेत्र में कार्य के कारण आपकी चीज़ें, आपके मान सम्मान, प्रतिष्ठा किसी एक जगह फोकस नहीं बना पाता और ये अपने आप में उलझन उत्पन्न करता है।
या फिर आप जिस क्षेत्र के लिए जितना वर्क करते हैं, जो चीज़ें आपको प्राप्त होनी थी, जिसके आप सही स्थिति में हकदार हैं, जितना परिश्रम किया, जितनी विद्या हासिल की, उस हिसाब से आपको सफलता नहीं मिल पा रही है, ऐसी चीज़ें भी ये इंगित करती है। यदि इस प्रकार की एक दूसरे से कटती हुई, उलझती हुई रेखाएं होती है तो ये कहीं ना कहीं समस्या, संघर्ष को दिखलाती है, सफलता पाने में अधिक परिश्रम को दिखलाती है, इस प्रकार की चीज़ें ये उत्पन्न करती है। रेखा की स्थिति अच्छी है, सूर्य पर्वत थोड़े कमजोर हैं, सूर्य से संबंधित उपाय करें तो इन्हें विशेष सफलता मिलेगी। कालांतर में ये रेखाएं यहाँ तक है, ये रेखा ये दिख रही है, ये सट के ये इस प्रकार से हो सकती है। आने वाले दिन में इनकी सूर्य में और भी अधिक इम्प्रूवमेंट आने की पूर्ण संभावना है। अब आइए सूर्य के साथ हम थोड़ा सा इनके भाग्य रेखा को देखने का प्रयास करें। तो भाग्य रेखा चंद्र की क्षेत्र से दूर का धन। अब देखिए रेखा यहाँ से यहाँ स्पष्ट है, यहाँ डीप है, यहाँ क्लियर है, यहाँ क्लियर है। इस भाग में ये कमज़ोर है, फीकी है, तो इस प्रकार का रेखा होना आपके भाग्य के लिए, आपके उन्नति के लिए, आपके वर्क क्षेत्र के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। इसका अर्थ होता है कि आपके कार्य में अस्थिरता, वर्किंग क्षेत्र में संघर्ष, अड़ंगा, किसी न किसी प्रकार की परेशानी। चूँकि भाग्य का रिलेशन, सीधा रिलेशन आपके आर्थिक क्षेत्र से होता है। चूँकि ये भाग्य रेखा आपके शनि के क्षेत्र में पहुंचती है, शनि कर्म का क्षेत्र होता है, तो कहीं न कहीं समस्या, संघर्ष मजबूत होती और फीकी पड़ती रेखाएं ये कहती है कि भाग्य कभी बहुत अच्छा चल रहा है तो कभी कमज़ोर पड़ रही है, पुनः अच्छा चल रहा है, पुनः कमज़ोर पड़ रही है, पुनः अच्छा चल रहा है, पुनः कमज़ोर पड़ रही है, पुनः हालांकि ये शनि पर पहुंच रहा है। अर्थात जीवन में धन का फ्लो तो बना रहेगा, लेकिन धन का फ्लो आते रहेगा, पैसा जाते रहेगा, इस प्रकार की भी स्थिति बनी रहेगी। तो इस अंक में हमने देखा कि दो चीज़ें, यदि जीवन में सफल होना है तो आपके हथेली में एक अच्छा सूर्य रेखा और एक अच्छी साफ सुथरी भाग्य रेखा, ये दोनों महत्वपूर्ण है। ये दोनों चीज़ें हैं तो सूर्य आपको मान, पद, प्रतिष्ठा, सम्मान देगा, जीवन में सफलता सफल बनाएगा, और भाग्य रेखा आपको धन के मामले में सफल बना देगा। ये दो चीज़ें महत्वपूर्ण होती है। तो आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में, पुनः बात करेंगे हम। धन्यवाद।